नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NJP INDIA पर। मैं हूं आपके साथ कोमल राव। PM MODI ने आज दिल्ली-मुंबई एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया। दिल्ली-मुंबई एक्सप्रेसवे का पहला चरण बनकर तैयार हो चुका है। पहले फेज के शुरू होने पर Delhi Jaipur के सफर में अब सिर्फ 3 घंटे लगेंगे। हाईवे का उद्घाटन दौसा में करने के पीछे आने वाले राजस्थान विधानसभा चुनाव रहे हैं। बीजेपी राजस्थान में अपनी पकड़ को मजबूत करने की पूरी तैयारी में है। दौसा में उद्घाटन के दौरान PM MODI के साथ परिवहन मंत्री नितिन गडकरी वहीं पर मौजूद थे। उसके साथ हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत उनके साथ ऑनलाइन माध्यम से जुड़े थे। आइए अब आपको सुनाते हैं पीएम के संबोधन की कुछ खास बातें।
delhi-mumbai expressway के पहले चरण को राष्ट्र को समर्पित करते हुए मुझे बहुत गर्व हो रहा है। ये देश के सबसे बड़े और सबसे आधुनिक एक्सप्रेसवे में से एक है। बीते 9 वर्षों से केंद्र सरकार भी निरंतर इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत बड़ा निवेश कर रही है। राजस्थान में भी हाईवे के लिए बीते वर्षों में 50,000 करोड़ रुपए से अधिक दिए गए हैं। इस वर्ष के बजट में तो हमने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 10 लाख करोड़ रुपए की व्यवस्था की है। जब ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनकर तैयार हो जाता है तो किसान हो, कॉलेज दफ्तर आने जाने वाले लोग हो, ट्रक टेम्पो चलाने वाले लोग हो, व्यापारी हो, सबको अनेक प्रकार की सुविधाएं तो बढ़ती हैं, उनकी आर्थिक गतिविधि भी बढ़ती है।
साल 2019 में केंद्र सरकार ने जो सपना देखा था, आज वो सपना पूरा हो गया है। देश को आज सबसे लंबे एक्सप्रेसवे की सौगात मिल गई है। प्रधानमंत्री ने आज एक्सप्रेसवे के उद्घाटन के साथ 4 राजमार्ग परियोजनाओं का लोकार्पण व शिलान्यास भी किया। बात अगर delhi-mumbai expressway की करें तो 1386 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का पहला फेज बनकर तैयार हो गया है। करीब 12,150 करोड़ की लागत से बना पहला फेज दिल्ली से जयपुर को जोड़ेगा। इस एक्सप्रेसवे के चालू होने पर दिल्ली से जयपुर के सफर में सिर्फ 3 घंटे लगेंगे। delhi-mumbai expressway के सोहना दौसा सेक्शन पर गाड़ियों की स्पीड लिमिट 120 किलोमीटर प्रति घंटे होगी, यानी कोई भी कार स्पीड से एक्सप्रेसवे पर फराटा भर सकती है।
एक्सप्रेसवे के इस सेक्शन पर यात्रियों की सुरक्षा व सुविधाओं का पूरा ख्याल रखा गया है। हर एक किलोमीटर पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। साथ ही एक्सप्रेसवे के सोहना दौसा सेक्शन पर हर 30 किलोमीटर के बाद रेस्ट एरिया बनाया गया है, जहां restaurant, petrol pump, charging station होंगे।